गर्ग संहिता के अश्वमेध खंड में अट्ठानवेवा अध्याय, श्री कृष्ण द्वारा कंस आदि का आवाहन और उनका श्री कृष्ण को ही परम पिता बताकर इस लोक के माता पिता से मिले बिना ही वैकुंठ लोक को प्रस्थान। श्री गर्ग जी कहते हैं, राजन, इसके बाद महात्मा श्री कृष्ण के आवाहन करने पर कंस आदि नौ भाई सब के साथ वैकुंठ से शीघ्र ही वहाँ पर आ गए। उनको आया देखकर वहाँ सब लोगों को बड़ा विस्मय हुआ। द्वारका में पहुंचकर उन कंस आदि सब भाइयों ने बारी बारी से श्री कृष्ण, बलराम, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध को प्रणाम किया। नरेश्वर, सुधर्मा सभा में इंद्र के सिंहासन पर रानी रुचिमती के साथ बैठे हुए महाराज उग्रसेन ने अपने कंस आदि पुत्रों को श्री कृष्ण स्वरूप एवं चार भुजाधारी देखा। देखकर उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई। वे शंख, चक्र, गदा और पद्म से भूषित थे तथा पीताम्बर धारण किए श्री कृष्ण के पास खड़े थे। राजा ने अपने उन पुत्रों को निकट बुलाया। तब भगवान श्री कृष्ण ने मंद मुस्कान के साथ कंस आदि से कहा, देखो, वे दोनों तुम्हारे माता पिता हैं और तुम्हें देखने के लिए उत्सुक हैं। वीरो, तुम उनके निकट जाकर भक्ति भाव से नमन करो। भगवान श्री कृष्ण का यह वचन सुनकर उन्हीं के किंकर भाव को प्राप्त हुए वे कंस, न्यग्रोध आदि सब भाई बड़े हर्ष से भरकर बोले, कंस आदि ने कहा, नाथ, आपकी माया से संसार चक्र में घूमते हुए हमें ऐसे पिता और ऐसी माताएँ बहुत प्राप्त हो चुकी हैं। श्री हरि ही जीवन मात्र इस जीव मात्र के वास्तविक पिता हैं, ऐसे सनातन श्रुति है। अतः हम लोग आपके निकट रहकर अब दूसरे किसी माता पिता को नहीं देखेंगे। पूर्व काल में युद्ध के अवसर पर हमने बलराम सहित आपका दर्शन किया था। इसके बाद द्वारका में प्रद्युम्न और अनिरुद्ध जी का प्रादुर्भाव हुआ, जिन्हें हम लोगों ने नहीं देखा था। अतः चतुर्व्यूह रूप में आपका दर्शन करने के लिए हम लोग यहाँ आए हैं। अहो, बड़े सौभाग्य की बात है कि आज हम लोगों ने श्री कृष्ण, बलभद्र, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध इन चारों परिपूर्णतम महापुरुषों का दर्शन किया। हम नहीं जानते कि किस पूर्व पुण्य के प्रभाव से इन परिपूर्णतम चतुर्व्यूह स्वरूप परमात्मा का, जो बड़े बड़े संतों के लिए भी दुर्लभ है, हमें दर्शन मिला है। हे संकर्षण, हे कृष्ण, हे प्रद्युम्न और हे उषा वल्लभ अनिरुद्ध, हम मूढ़ हैं, कुबुद्धि हैं। आप हमारे अपराध को क्षमा करें। गोविंद, आप वैकुंठ में पधारिए। आपका वह सुंदर धाम आपके बिना सुना लग रहा है। आपके रहने से द्वारकापुरी वैकुंठ से भी अधिक वैभवशालिनी हो गई है और धन्य हो गई है। ब्रह्मा, इंद्र, अग्नि, सूर्य, शिव, मरुदगण, यम, कुबेर, चंद्रमा तथा वरुण आदि ने जिनका पूजन किया है, आपके उन्हीं चरणारविंदों का हम सदा भजन करते हैं। बड़े बड़े मुनीश्वर, लक्ष्मी, देवता, भक्तजन तथा सात्वत वंशियों ने गंध, चंदन, धूप, लावा, अक्षर, दुर्वा अंकुर और सुपारी आदि से जिनका भली भांति पूजन किया है, आपके उन्हीं चरणारविंदों का हम सदा भजन करते हैं। श्री गर्ग जी कहते हैं, नरेश्वर, ऐसा कहकर वे कंस आदि सब भाई सब के देखते देखते वैकुंठ धाम को चले गए और पत्नी सहित राजा उग्रसेन आश्चर्य से चकित रह गए।